बस कल से हो जाएगा प्रिमीर लीग शुरू और जो तो सारी टेंशन है ना जितना अभी सरदर्दी थी के यार मैचेस देखने को नहीं मिल रहे हैं बोरियत हो गई है लाइफ में कल से हमारा जितना अभी सरदर्द है वो सब गायब हो जाएगा और अच्छी बात यह है कि गरनाचो के हैं ट्रेनिंग ग्राउन पे हैं और जो सबसे इंपोर्टेंट टॉपिक चला आ रहा है उसके वारे से करेंगे और वो है अब देखो शेक जासिम आपके रिप्रेजेंटेटिव हैं कतर बिड के लिए ही इस दी वन हुज गूइंग टू टेक ओवर अगर कतर जो आपकी इंवेस्मेंट पार्टी है वो आती है तो और यह क्यू आई भी है तो यहाँ पर जो उनकी ओर्गनाइजेशन है वो बिड क कर रही है लेकिन उसकी बिड को रोकने के लिए जो प्रिम्य लीक्स के रिमेनेंग क्लब से उन्होंने एक कमिटी फॉर्म करने की कोशिश किया है और यहाँ पर एक एक लगाने की कोशिश किया जो लास्ट येर आपकी न्यूकासल के टाइम पर भी लगाया जाने की एक अब यहाँ पर यूनाइटिड के केस में लोगों को डर इस बात कहे कि यार वापस से क्या हमें ग्लेजर्स को रुकते हुए देखना पड़ेगा तो इसका अंसर होगा नहीं देखो कतर की जो अभी सिचुएशन है जो भी हुमन राइट्स वोईलेशन वगरा हुई है उनक सकता है सर्जिम रेट्लिफ आजाए ऐसा कुछ भी नहीं होगा क्योंकि यह जो रूल्स और रेगुलेशन इंटिड्यूस किये जा रहे हैं यह सिर्फ हमारे लिए नहीं बाकि सारे क्लब्स के लिए और अगर ऐसा होगा तो इसकी चपेट में न्यूकासल भी आएगी इसकी चपेट में फिर आपके मैन सिटी के उनर्स भी आएंगे शेक मंसूर वगरा भी आएंगे तो ऐसा बिलकुल भी कहीं लिखा नहीं गया है तो ऐसा नहीं होगा बठा अल्टिमेटली एक जो कंसर्निंग इशू रेज हो रहा है ना बार बार कि जितना ये बिड जितनी ये ट वो डिले हो रही है उसका सब सबस्दा डर इस चीज का लग रहा है कि भाई कहीं ग्लेजर रुक ना जाए क्योंकि जो कॉंटरिक्टिंग रिपोर्ट्स आ रही है ग्लेजर में अवराम ग्लेजर और जोल ग्लेजर नहीं बेच के जाना चाहते हैं तो एसा है कि 17 साल में गि हमारे कलब के साथ या हमारे इस Old Trafford के साथ रही बात redevelopment की तो देखो Old Trafford जो last आपका एक तरीके से expansion हुआ था और थोड़ा बहुत जो investment था Old Trafford के उपर वो 2005 में हुआ था और 2005 से लेकर आज 2023 हो चुका है 18 साल हो चुकी है कि आसन अपने नए ग्राउंड पर मूफ कर गई है Tottenham Hotspurs का नए ग्राउंड बन गया है Man City के ग्राउंड पर World Class Facilities आ गई है West Ham का ग्राउंड नए बन चुका है Leicester नए ग्राउंड में पहुँच चुकी है अपकी Brentford नए ग्राउंड में पहुँच चुकी है पर और जो Facilities है अभी हाल फिलाल में वीडियो बहुत वाइरल भी थी वो उसके बारे में बात करी चुका हूँ अलड़ी एक वीडियो में तो United are in desperate need of a restructure यहाँ पर एक proposed plan यह भी था कि Old Trafford को गिरा कर एक नए सेडियो बना जाएगा कि उस stand का expansion नहीं किया जा सकता आपको बस railway जो commission होती है उससे clearance लेनी पड़ेगी कि आप railway high tension line की उपर से वो बनाना चाहरे हो structure बनाना चाहरे हो तो definitely there are certain ways जिसे कि आप इसी structure को वापस से reconstruct कर सकते हो अगर ऐसा होता तो आप देखो Real Madrid ने अपना stadium वापस से build किया है और उनोंने पुराने stadium को गिरा के नए stadium उसी जगह में बनाया because Old Trafford की अपनी एक essence है Old Trafford जिस जगह बना हुआ है वहाँ पर हमारी पूरी history लिखी गई है तो you can't just move away from such a historic ground और Arsenal वाले जो हाईवरी की कहानी थी वो अभी ऐसा है कि वो Emirates में move कर गए है और शायद इस साल वो अपना पहला title जीच जाएंगे लेकिन अगर आज भी आप Arsenal की बात करते हो तो आप हाईवरी की बात किये वेरा रहे नहीं सकते and हाईवरी soul था पूरी Arsenal की टीम का तो I just don't want United to move away from from Old Trafford which would be and उसमें time भी लगेगा एक extend बनाना पड़ेगा आप सारा stadium एक बार में construct कर नहीं सकते और अगर करोगे तो आपको किसी दूसरे stadium पे खेलना पड़ेगा अब वो stadium कौन सा होगा city के पास इतनी capacity नहीं कि वो 14,000 पे 75,000 की जो United का fan base हर week तो traveler के जाएगा नहीं home games के लिए भी let's see क्या होता है but हाँ एक proposed plan तो है stadium को reconstruct करने का दूसरी चीज यहाँ पर जो है वो यह है कि Rasmus Hoyland आपको public statement देते सुन चुके आप उनको कि he loves Manchester United and he would want to play for Manchester United एक interesting चीज जो हो रही है social media पे Rasmus Hoyland ने United के majority players को follow किया हुआ instagram पे आप अगर बात करो Erikson की, David Deya की, Rashford की Garnacho की इन सब को Rasmus Hoyland follow करे है चलो ठीक है Erikson को समझ में आता because he is a Danish international player तो Erikson का समझ आता है but बाकी players को follow किया जा रहा है United को follow किया जा रहा है तो there are certain rumors की शायद United Rasmus Hoyland के लिए जा सकती है इस summer market में and इसका लिने देना इस चीज़ से बिलकुल भी नहीं है कि हम उसके अलावा दूसरा center forward signing नहीं करेंगे क्योंकि सुनने में ये आया है कि United entry Marshall से move on करना चाहती है अब आप देख लो कि entry Marshall अभी भी एक तरीके से अपने आपको प्रूव नहीं कर पाए है और इस सीजन में जितनी जादा injury issues रहे entry Marshall के I don't think के United अगले साल 10 heck जैसे मैंजर के अंडर एक ऐसे प्लेर पर गेंबल खेलना चाहिए जो अपने आपको फिट नहीं रख पा रहा है अब transfers की दे को बात हो ही रही है तो आपको पता है कि Mason Mount का Chelsea contract जो है न वो भी अधर में रटका हुआ है Mason Mount को खुद ही नहीं पता कि उनको Chelsea के साथ continue करना या फिर उनको एक नया club चाहिए अब बहुत सारे United fans ना इस बात पर बटे हुए है कि हमें Bruno का backup चाहिए अच्छा option रहेगा Mason Mount लेकिन the amount which will be included in this deal is outrageous 60-50 million की bid एक number 10 player के लिए जो कि आपका out and out number 10 खेलेगा भी नहीं हो सकता है week in week out भी नहीं खेले तो I don't think which is a good deal Mason Mount की जगे आपका खुद Amat Diallo अभी academy से मता academy से नहीं सुरी Sunderland के loan spell से वापस आएगा तो he's playing as a number 10 there तो Bruno के backup के तौर पर आपको investment करनी नहीं चाहिए तो कि आपकी खुद की team में 2-3 players ऐसे जो कि उस position पर खेल सकते है Ericsson can play अगर हम Sabitzer को permanent करेंगे Sabitzer can play Amat Diallo can play and even Jadon Sancho can play in that role So I don't think United are in a situation where they need to invest on Mason Mount Yes, अगर मैं Mason Mount के career perspective से बात करूँ I think Liverpool का अगर एक आता है Offer Mason Mount के लिए तो Mason Mount should definitely go ahead with that offer and उसके पीछे reason यह हो कि Jurgen Klopp जैसा manager जब Mason Mount जैसे talent को manage करेगा He'll make sure that he's delivering week in week out and he's make sure that he's fulfilling his potential क्योंकि आप देख सकते हो Robertson को उसने Hull City सुठाय था and Robertson को उसने क्या player बना दिया Salah को जो लेकर आया था Salah आज देखो आज की date में क्या player है Maane को लेकर आया था Maane आज की date में क्या player है Bobby Firmino को उसने एक false line के रोल में डाल कर उससे बहतरीन performances निकल वाई है अब साल दर साल Divi Corey की एक मतलब आप कह सकते हो नहीं जो moments में live करने वाले players होते है उससे उसने कितने matches निकल वाके दिखाए है तो Mason Mound जैसा talented player अगर Liverpool जैसी team में जाएगा जिनके पास अभी उस role का कोई player नहीं है और उन्हें ऐसी signing की ज़रूद भी है तो definitely Mason Mound का career वहाँ बहुत prosper करेगा बट problem ये कि Mason Mound को news ये आ रही थी के Bayern जाना चाहते है Mason Mound and Chelsea में Tuchel के साथ काम करने के पाद उनको लग रहा है के Tuchel is the right guy जो उनके career को next step देगा but I don't think के Bayern उस position में अभी के वो एक और midfielder के उपर invest करें क्योंकि वो उनके पास already midfielder के कमी नहीं है and Jamal Musiala के साथ बिल्कुल direct competition में होंगे Mason Mound and I don't think in current scenario Jamal Musiala will let Mason Mound take his position anytime soon तो वो एक concern है बाकी अगर उसकी बात की जाए अगर आपके Liverpool team की तो Liverpool की team में भाई injuries issues अभी भी लगातार बड़े जा रहे है Thiago is still injured Liverpool का अभी season पता नहीं बचा हुआ कैसा होगा और क्या Liverpool Champions League की places के लिए qualify कर पाईगी यह नहीं क्योंकि देखो club भी उतना ही कर सकता है जितना उसके पास available players option होगा अब यहाँ पर अगर midfield उनकी काम नहीं करें उसका सबसे बड़ा reason ही यह है कि Thiago इस पूरे season में बहुत कम time के लिए available रहा है और उस पूरी midfield की जो जान है वो Thiago ही है और बिना Thiago के midfield you know looks like a lost bunch of idiots और उसमें देखो idiots वाली कोई वैसी बात नहीं है कि मैं बेज़ेती कर रहा हूं बट वो हकीकत है क्योंकि club को सफर करना पढ़ रहा है Liverpool fans को भी सफर करना पढ़ रहा है अगर Champions League नहीं आएगा तो Jude Bellingham के सपने वो और बड़ी बड़ी signing के सपने I don't think यह वो पूरे हो पाएंगे और उसके पीछे का reason यह होगा क्योंकि अगर आप Champions League qualify नहीं करोगे तो आपका generated revenue जो है वो कम हो जाएगा और obviously आपने इस साल कोई trophy नहीं जीती है तो जो trophy का bonus होता है वो भी आपको नहीं मिलेगा and top 4 जो secure करते हो Premier League में जिस position पर finish करते हो उसका भी आपको fund जो revenue मिलता है वो भी आपको नहीं मिल पाएगा तो बहुत सारे limitations लग जाएगे नई window में जाते नाइम और एक ऐसी ownership है जो कि पैसा नहीं देती है जादा Liverpool को अगर क्योंकि देना होता उन्हें पिछले 4-5 साल में अपनी midfield में बिलकुल भी improvement नहीं किया है अगर आप सिर्फ देखो उन्होंने तियागो को लाया था और उसके अलावा वो किसी ऐसे significant signing को लेकर नहीं है जितना आप Chelsea को देख सकते हैं उन्होंने कांटे भी sign किया था, कोवचीज भी sign किया था उन्होंने अभी Enzo Fernandes sign कर लिया है वो और players लेकर आने की कोशिच करेंगे इस window में तो वो चीज लिवरपूल के लिए सबसे बड़ी सर्दरी और लिवरपूल अगले season में अगर improve नहीं करेगी तो Chelsea के लिए situation आसान हो जाएगी क्योंकि उनको उनके पास team है उनको एक आदो signing और करनी है and they'll be ready to fight for top 4 and for obviously trophies as well लिवरपूल की case में बहुत investment चाहिए तो बहुत सारी एक difficult situation आपको face करनी पड़ेगी लिवरपूल fans अगर आप top 4 secure नहीं कर पाते हैं जिसके chances का misslier भी होते जारे क्योंकि आपके पास options नहीं है खिलाने के लिए अच्छे players के options नहीं है बट इसके अलावा जो बासलोना वाली news है उसको हम दूसरी वीडियो में cover करेंगे on Mohak Unscripted और उसको हम डीटिल में बात करेंगे तेवास की उपर और डेमबेले अंबेले की उपर और रियाल मेरेट के अभी जो बचा हुआ season ने उसकी उपर तो दू चेक आउट Mohak Unscripted as well and guys we have made a new channel for all the cricket freaks Crickbait जिसका जो link है वो आपको बायो में मिल जाएगा जाओ जाकर सब्सक्राइब करो और आज उस चैनल पर नई वीडियो आने वाली है and हम IPL उस पर पूरा cover करेंगे World Cup पूरा cover करेंगे तो do make sure that you are subscribing to 1MFC as well please help us reach in please help us in completing 56k on this channel N20 के हमारे more constitute पे होने वाले है so keep supporting 1MFC till then I'll see you next time bye bye take care